ओके बच्चों, इन पार्ट नंबर फोर बेटा we learn about the Dalhousie's policy of annexation. एक तरीके से देखा जाए तो बेटा एनेक्स करना यानी कि कहीं ना कहीं कुछ दबाव डाल के इस तरीके की दमन वाली नीतियों के थ्रू किसी पर्टिकुलर स्टेट के ऊपर उसको हासिल कर लेना, उसको छीन लेना, यानी कि एनेक्स्ड करना। ओके, अब यहाँ देखो कि ये नॉर्मली हमको समझ में आता है कि व्हाट इज़ एनेक्सेशन, पर यहाँ पे पूरा का पूरा एक तरीके से देखा जाए तो बेटा डिप्लोमेटिकल वे में किस तरीके से उस पॉलिसी को बनाया गया है और फिर उन स्टेट्स के ऊपर कंट्रोल किया गया है। The aim of Wellesley's policy of expansion was to enslave the native kingdom without using much of the British resources. Dalhousie का बेटा एम क्या था कि पर्टिकुलरली किसी भी तरीके के बहुत ज़्यादा ब्रिटिश रिसोर्सेज को यूज़ किए बिना इस तरीके के एक्सपेंशन, एक्सपेंशन पॉलिसीज़ को बनाया जाए जहाँ पे नेटिव किंगडम्स को एक तरीके से एनस्लेव करना, मतलब कि अपने कंट्रोल में ले लेना, अपना गुलाम बना देना, उनके ऊपर अपना वर्चस्व कायम कर देना। तो उन्होंने, जैसे कि हमने देखा आगे कि सब्सिडियरी अलायंस सिस्टम ने ऑलरेडी इन स्टेट्स को वीक कर दिया था। अब डलहौजी अपनी नई एनेक्सेशन पॉलिसी लेकर आए क्योंकि वो जान चुके थे कि इतने सालों में बहुत सारे ऐसे स्टेट हैं जो काफ़ी वीक हो चुके हैं, उनके अंदर बहुत सारी इंटरनल प्रॉब्लम स्टार्ट हो चुकी है, जो लोग हैं उनका भी अपने रूलर्स के ऊपर अब उतना ज़्यादा ट्रस्ट नहीं रहा है। ये सारी सिचुएशंस को वो देख रहे थे और यही समझने के बाद उन्होंने एनेक्सेशन पॉलिसी को एक तरीके से एनफोर्स्ड किया और उसके थ्रू उन्होंने इंडिया के बहुत सारे स्टेट्स हैं उनको अपने कंट्रोल में ले लिया। जैसे कि देखो, the states that accepted the subsidiary alliance considered the British as their friend. Eventually, the absence of the internal and external threat, they became irresponsible and their administration started deteriorating. अब यहाँ पे हमको पता है बेटा कि सब्सिडरी अलायंस सिस्टम एक तरीके से स्वीट पॉइजन जैसा था, है ना। जो पर्टिकुलर रूलर्स थे उनको कहीं ना कहीं ऐसा लगता था कि भाई हम सब्सिडरी अलायंस सिस्टम को हमने एक्सेप्ट कर लिया है, मतलब ये स्ट्रॉन्ग ब्रिटिश आर्मी हमारी आर्मी का हिस्सा बन चुकी है, हमारे ब्रिटिशर्स के साथ एकदम फ्रेंडली रिलेशन हो गए हैं। तो उन्होंने क्या है कि बहुत कुछ एक समय तक इन चीज़ों को बहुत लाइटली लिया, जिसका बहुत बड़ा नुकसान इन स्टेट्स को उठाना पड़ा, बराबर। और कहीं ना कहीं बाद में कुछ समय के बाद जाकर इनको अंदाज़ा लगा कि इन्होंने कितनी गलत पॉलिसीज़ को साइन किया है, जिसके बारे में हम उसकी टर्म्स एंड कंडीशन पढ़ चुके हैं बच्चों। ओके, तो हमने देखा कि उन टर्म्स एंड कंडीशंस के हिसाब से तो ज़्यादातर जितने भी रूलर्स थे वो नेमशेक रूलर बन चुके थे, सिर्फ नाम के राजा थे, बाकी पूरे के पूरे स्टेट को चलाने का काम तो कौन कर रहा था, ब्रिटिश ही कर रहे थे। अब यह देखो, कि the outcome of the conspiracy of the British was the anarchy in many princely states, बराबर। अब क्या हुआ कि सब्सिडरी अलायंस सिस्टम के थ्रू, जैसे कि मैंने बोला कि बहुत लॉन्ग टर्म पे धीरे धीरे बेटा इस तरीके का एक इंटरनल और एक्सटर्नल प्रॉब्लम्स का माहौल बन गया, जिसकी वजह से प्रजा का ट्रस्ट अपने रूलर्स पे से उठने लगा। लोग समझने लगे कि हमारे जो रूलर्स हैं, हमारे जो किंग हैं, वो एक तरीके से ब्रिटिशर्स के दबाव में आ चुके हैं। तो कहीं ना कहीं स्टेट के अंदर इंटरनल प्रॉब्लम स्टार्ट हो गई थी बेटा। जैसे कि यहाँ पे एनार्की वर्ड यूज़ हुआ है बेटा, तो एनार्की का एक अगर आप सिंपल मीनिंग समझने की कोशिश करो कि what is anarchy, then anarchy का मीनिंग ऐसे देखा देखा जाए बेटा तो एनार्की मीन्स होता है कि बेटा one kind of particular situation in which people do not obey the rules and laws. ठीक है, जब लोगों का अपने ही रूलर पे से भरोसा उठ गया बेटा तो क्या होगा, रूल्स रेगुलेशन लॉज वो खुद ही नहीं मानेंगे, है ना। हम कब रूल्स और लॉज को फॉलो करते हैं बेटा, जब हमको हमारी गवर्नमेंट में विश्वास होता है तब। जैसे कि दूसरे मीनिंग में भी देख सकते हैं कि a situation in which there is no government in a country, एक इस तरीके का माहौल बन जाए जहाँ पे कंट्री के लोगों को ऐसा लगने से लगे कि हमारे तो मतलब देश की कोई सरकार ही नहीं है, ये तो कोई और ही चला रहा है। इस तरीके का माहौल जब बन जाता है तो इसी तरीके के एटमॉस्फेयर का, इस तरीके के माहौल का फ़ायदा किसने उठाया बेटा, ब्रिटिशर्स ने उठाया। यहाँ पे क्लियर लिखा हुआ है कि the states on the pretext of the putting an end to the anarchy, they annexed many states under the same excuse. और इसी एनार्की का रीज़न देते हुए कि भाई आपके स्टेट में अराजकता है, आपके स्टेट में शासनहीनता है, यहाँ पे आपके लोगों का भरोसा आपकी सरकार पे से उठ चुका है, ऐसा रीज़न बताते हुए कहीं ना कहीं बहुत सारे स्टेट्स को जो है ब्रिटिशर्स ने अपने कंट्रोल में ले लिया। Thereafter Burma, now Myanmar, आज के समय में म्यांमार कंट्री के नाम से जाना जाता है। The region of Punjab were also annexed, क्योंकि महाराजा रंजीत सिंह के जाने के बाद पंजाब के अंदर भी एक तरीके से देखा जाए तो जो उनके पर्टिकुलर हेयर्स थे बेटा, उनके जो वारिस थे, उनमें बहुत ज़्यादा अंदर अंदर एक तरीके से इंटरनल जो है थ्रोन के लिए, गद्दी के लिए बेटा, शासन के लिए झगड़े हो रहे थे, जिसकी वजह से एनार्की जैसी सिचुएशन जो है पंजाब में भी दिखाई दे रही थी। और यही रीज़न, यही कारण बताते हुए ब्रिटिशर्स ने पंजाब को भी कंट्रोल में ले लिया। If the king died without son, लेकिन और दूसरा रीज़न क्या था, जैसे कि आ, कोई भी पर्टिकुलर रूलर है बेटा, उनके अपने वारिस नहीं है, उनके खुद के बेटे नहीं हैं, बराबर। जैसे कि झांसी के महाराज थे बेटा, तो उनके खुद के जो बेटे थे वो तो काफ़ी छोटे पर में बहुत छोटी एज थी उनकी, तब डेथ हो गई, तो उन्होंने एक एडॉप्ट सन को एडॉप्ट किया था।
उसी समय फिर उनकी भी डेथ हो गई। आ, वो एडॉप्टेड सन को फिर उनकी डेथ के बाद, झांसी के महाराज के डेथ के बाद आ, उनके सन को ब्रिटिशर्स ने एज अ रूलर एक्सेप्ट नहीं किया, जिसकी वजह से झांसी की जो महारानी थी, महारानी लक्ष्मीबाई, उनको कहीं ना कहीं अपने बेटे के हक के लिए और अपनी झांसी के लिए उनको रिवॉल्ट में उतरना पड़ा था। क्यों? क्योंकि उनकी झांसी जो है एनेक्सेशन पॉलिसी के थ्रू उनसे छीन ली गई थी। Okay, his state was annexed in this way. Satara, Jhansi, Nagpur etcetera became the victim of the policy of annexation. Okay, यहाँ पे हम देख सकते हैं कि एनेक्सेशन पॉलिसी का शिकार हुए। लेकिन डलहौजी का बेटा एक दूसरा भी रूप था। डलहौजी को, लॉर्ड डलहौजी को हम एज अ सोशल रिफॉर्मर भी देखते हैं। उनका एक दूसरा, बोलते हैं ना कि एक व्यक्तित्व होता है इंसान का, जब वो अपनी ड्यूटी पे हो रहा है तो उसका कुछ अलग होता है, लेकिन अगर जब अगर वो सामाजिक उसमें लगा रहता है तो उसका एक अपना, नो डाउट यहाँ पे जितने भी उन्होंने वेलफेयर वर्क करवाए या मॉडर्न सिस्टम्स को इंडिया में लेकर आए, उसका रीज़न तो एक ही था कि वो अपने पर्टिकुलर ट्रेड को और अपनी ब्रिटिश कंपनी को स्ट्रॉन्ग बनाना चाहते थे, उसका कम्युनिकेशन सिस्टम स्ट्रॉन्ग बनाना चाहते थे। लेकिन इसका इनडायरेक्ट फ़ायदा इंडिया को भी मिला था, इंडियन पीपल्स को भी मिला था। ओके, यहाँ पे आपको इंडिया की फर्स्ट रेलवे लाइन जो मुंबई टू थाने, बराबर ना बेटा, कुछ सत्रह अठारह किलोमीटर का रनवे था, उसके ऊपर ये जो है ट्रैक बिछाया गया था, ये स्टार्ट हुई थी। ये आप हमारे इंडिया की फर्स्ट ट्रेन देख सकते हो बेटा, जिसका एक यहाँ पे पिक्चर दिया हुआ है। उस समय स्टीम इंजन चला करते थे। अब यहाँ देखो कि Dalhousie aimed at helping the British traders to make the huge profit from the trade of the tea, coffee and cotton by capturing the areas that produce these commodities on a large scale. अब डलहौजी ने उनके जो पर्टिकुलर ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के जो ट्रेडर थे उनको कॉफ़ी, कॉटन, टी, इनका जो ज़्यादा से ज़्यादा बेटा प्रोड्यूसिंग का जो फ़ायदा है, ये कमोडिटीज़ उनको लार्ज स्केल में मिल सके और इसका प्रॉफिट वो कमा सके, उस तरीके की एक तरीके से देखा जाए तो प्रॉफिटेबल पॉलिसीज़ बनाई थी, जिसकी वजह से जो हमारे इंडियन फार्मर्स थे बेटा उनको बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा था, हमारे इंडियन ट्रेडर्स हैं उनको बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा था। To consolidate the British rule in India and to run the administration smoothly, many changes were introduced by Dalhousie in India. लेकिन एक तरफ बहुत स्मूथ एडमिनिस्ट्रेशन पॉलिसी चलाने के लिए उन्होंने बहुत सारे ऐसे रिफॉर्मिंग वर्क किए, क्योंकि वो जानते थे कि भारत बहुत बड़ा देश है, अलग-अलग तरीके के बहुत सारे वेरिएशंस हैं, बहुत सारे ऐसे पर्टिकुलर पॉइंट्स हैं जिसके ऊपर काम करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो उन्होंने कुछ बेटर पॉलिसीज़, कुछ रिफॉर्मिंग वर्क, कुछ मॉडर्न पर्टिकुलर सिस्टम्स वो इंडिया के अंदर लेकर आए। जैसे कि सबसे फर्स्ट था बेटा कि उनका मेन के the first railway line start between Mumbai to Thane. Mumbai से थाने के बीच में बेटा 1853 में फर्स्ट रेलवे लाइन स्टार्ट हुई थी। The modern postal system, postal system उन्होंने स्टार्ट किया बेटा, एक जगह से दूसरी जगह हम लेटर्स पहुंचा सकते थे, मैसेजेस। फिर वायरलेस सिस्टम, अर्जेंट मैसेजेस के लिए वायरलेस सिस्टम स्टार्ट किया गया था। एंड India to England and to was introduced during his tenure. उन्होंने अपने टेनर में ये सारे एक तरीके से मॉडर्न रिफॉर्मिंग वर्क किए जिसने नए भारत की बुनियाद को रखा है, ऐसा हम मान के चल सकते हैं। Okay, he pass the laws to ban the child marriages and advocate the widow remarriages. लेकिन उनका सबसे बेस्ट जो रिफॉर्मिंग वर्क है ना बेटा, उन्होंने चाइल्ड मैरिजेस को बैन किया और विडो रीमैरिजेस को उन्होंने एडवोकेट किया, यानी कि बाल विवाह की प्रथा पे उन्होंने क्या किया बेटा, रोक लगाई। उन्होंने लॉज, जैसे विलियम बेंटिंक ने सती प्रथा को बैन किया था, उसी तरीके से डलहौजी ने बेटा चाइल्ड मैरिजेस को बैन किया। भारत में बाल विवाह की प्रथा को उन्होंने दूर किया और विडो रीमैरिजेस बेटा, विधवा विवाह विवाह जो है उसको उन्होंने बढ़ावा दिया, उन्होंने सपोर्ट दिया, क्योंकि उनका ये मानना था कि एक तो इस देश में बाल विवाह बहुत ज़्यादा होते हैं, फिर बेटा वहाँ पे डेथ रेशियो बहुत ज़्यादा हमारा इंडिया में उस समय एटीन नाइनटीन सेंचुरी में बहुत हाई होता था, क्योंकि कुछ प्लेग से लेके कुछ बहुत ही बड़े वायरल जो डिजीज़ थे बेटा वो भारत में तब बहुत ज़्यादा फैला करते थे। तो कहीं ना कहीं डेथ रेशियो और मेडिकल ट्रीटमेंट मतलब ना के बराबर थी, ऐसा हम मान के चल सकते हैं। कुछ पर्टिकुलरली हम आ, हमारी पुरानी उन चीज़ों के ऊपर डिपेंडेंट थे जिसके सामने बहुत सारे ऐसे बेटा नए जो डिजीज़ आ चुके थे वो प्रोटेक्ट नहीं कर पाते थे। तो हमारा पुराना जो ओल्ड मेडिकल सिस्टम था वो उनके सामने काम नहीं कर पाता था और लोग पुराने तरीक़ों से ही इलाज में मानने मानते रहते थे, जिस वजह से क्या होता था कि बच्चों का प्रॉपरली इलाज नहीं हो पाता था बेटा और उनका डेथ रेशियो बहुत हाई था। जब बेटा चाइल्ड डेथ रेशियो हाई था, यानी कि बचपन में जिनकी शादियां हुई हैं बेटा, इन बच्चियों को तो पता भी नहीं रहता था कि भाई हमारी शादी हुई है, हमारा कोई और भी परिवार है, हमारे हस्बैंड है। लेकिन डेथ रेशियो हाई था, ज़्यादातर बच्चों की डेथ हो जाती थी दस ग्यारह बारह साल तक की उम्र तक आते आते। तो जो बच्चियां हैं जिनकी शादियां हुई रहती थी बेटा, उनको विधवा के रूप में पूरी ज़िंदगी बितानी पड़ जाती थी और जो लाइफ जो है उनकी बहुत हार्डशिप वाली होती थी, कोई आम जीवन उनको जीने मिलता नहीं था, है ना। बिल्कुल वो बिल्कुल सिंपल सा रहना है, एकदम एक ही कलर की, चाहे वाइट हो, ब्लू हो, ब्राउन कलर की हो, इस तरीके के डल फिनिशिंग वाली साड़ियाँ पहननी रहती थी। सर के ऊपर वो बाल नहीं रख सकते थे, वो किसी भी तरीके का तेल मसाले वाला खाना नहीं खा सकते थे, उनको हमेशा उबला हुआ, पानी में उबला हुआ खाना खा सकते थे। सब्जियों में भी सिर्फ वो हरी सब्जियों का यूज़ कर सकते थे, पाँव में चप्पल नहीं पहन सकते थे, वो घर के बाहर उनको अलग कमरा दे दिया जाता था, वो घर के किसी फेस्टिवल या कार्यक्रम का हिस्सा नहीं बन सकते थे। फिर उनको सोने के लिए भी गद्दा या तकिया जैसी कोई चीज़ नहीं मिलती थी, सिर्फ लकड़ी के तखत पे वो लोग सो सकते थे। मतलब पूरा जीवन एकदम नीरस सा और बहुत हार्डशिप वाला होता था बेटा। अपना सारा सामान खुद ही जुगाड़ करना रहता था, पानी खुद भर कर लाना है, खाने पीने का सामान खुद इकट्ठा करना है। यानी कि एक तरीके से देखा जाए तो बेटा जैसे कि एक साध्वी बहुत ही हार्ड लाइफ को जीती है बेटा तो वो तो अपनी मर्जी से जीतते हैं, पर यहाँ तो इन बच्चों को बेटा मजबूर कर दिया जाता था कि वो अपना पूरा जीवन इस तरीके से बिताए, जो कि बहुत गलत था। तो ये प्रथा को उन्होंने नाबूद करने के लिए, एक तरीके से रिमूव करने के लिए उन्होंने विडो रीमैरिजेस को उन्होंने सपोर्ट किया, जिसका बहुत ही बेटर रिजल्ट मिलने लगा। चाइल्ड मैरिजेस को उन्होंने बैन किया और धीरे धीरे जो है बेटा कि इंडियन यूथ और वो उस टाइम की जो जनरेशन थी बेटा, वो भी इन बातों को समझने लगी थी कि बहुत पिछले कुछ हज़ारों साल से चली आ रही ये जो हमारी प्रथाएं हैं ये गलत है, बराबर, इसको सही में समाज में से, सोसाइटी में से रिमूव होना चाहिए। तो डलहौजी का ये सबसे बेस्ट रिफॉर्मिंग वर्क है। उसके बाद देखो, English education spread in India during this time. The first three universities in India were establish in Mumbai. उनके ही टाइम पीरियड में बेटा इंडिया के अंदर थ्री यूनिवर्सिटीज स्टार्ट हुई, बराबर, मुंबई, चेन्नई, चेन्नई जो कि उस समय मद्रास के नाम से जाना जाता था, और कोलकाता में 1857 ईयर का टाइम पीरियड था। These reforms were basically to the expansion of the British and age in the administration. Although Indians benefited later on, they had to suffer a lot with the introductions of the British reforms. ठीक है, इंग्लिश यूनिवर्सिटीज़ के स्टार्ट होने की वजह से क्या हो गया कि बहुत आ, आ, कुछ ऐसे पढ़े लिखे लोग बेटा भारत में निकल के आए, जैसे राजा राम मोहन रॉय, उन्होंने अपनी हायर स्टडीज़ बंगाल के अंदर, माना जाता है कि वो फर्स्ट पर्सन थे जिन्होंने इंग्लिश कॉलेज से अपना एजुकेशन कंप्लीट किया। और कहीं ना कहीं अवेयरनेस, एक तरीके की लिबर्टी की बात, ये सारी चीज़ें बेटा उन्होंने जब देखी कि कैसे यूरोपियन नेशन है, फ्रांस है, अमेरिका है, इंग्लैंड है, यहाँ पे लिबर्टी का मतलब क्या होता है, आज़ादी क्या होती है, किस तरीके से लोग एक तरीके के डेमोक्रेटिकल फॉर्म के लिए अपने अधिकारों की बात करते हैं, ये सारी चीज़ें बेटा वो उस इंग्लिश लिटरेचर, उनकी बुक्स, उनके न्यूज़पेपर, उनके आर्टिकल्स, उनके मैगजीन्स, ये सब जब धीरे धीरे हमारा यूथ पढ़ने लगा, इनका ट्रांसलेशन होने लगा, दूसरे भी यूथ के सामने वो जाने लगा, इवन हमारे समाज का एक तबक पर्टिकुलर जो एक स्टैंड था जिसमें पढ़े लिखे लोग होते थे, जो लिबरल होते थे, लिबर्टी को मानते थे बेटा, उनको भी समझ में आने लगा कि दुनिया में बहुत बदलाव आ चुका है और इस बदलाव को जो है भारत को भी एक्सेप्ट करना चाहिए। ओके, तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें हम समझ के चल सकते हैं। ओके, तो नेक्स्ट जो पार्ट है बेटा उसमें लास्ट पार्ट में हम अब जो है आ, उसके लास्ट टॉपिक के बारे में देखेंगे। Thank.